हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की कहानी है एक मायका ऐसा भी। मेरा नाम काजल है। मैं शादी करने के बाद पहली बार घर गई थी। घर जाते ही मुझे पहले मुझे मेरे पिताजी मिले। मैंने उन्हें पहचान लिया था, लेकिन उन्होंने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया और बोले,
कौन हो तुम, कहाँ से आई हो, किससे मिलना है तुम्हें?
मैंने उनको बताया कि मैं आपकी बेटी काजल, पर उन्होंने मुझे नहीं पहचाना। वो बोले कि
मेरी बेटी का सात साल की उम्र में अपहरण हो गया था और हमें पता चला कि उसको किसी कोठे पर बेच दिया गया है। तब से ही मेरी बेटी हमारे लिए मर चुकी है, तुम ये से चली जाओ।
इतने में मेरी माँ बाहर आई। उन्होंने मुझे पहचान लिया था। मेरी माँ ने मुझे गले से लगा लिया, पर मेरे पिता ने मेरी माँ को अंदर जाने को कहा। दरअसल जब मैं सात साल की थी, तब कुछ लोगों ने मुझे ढेर सारी चॉकलेट का लालच दिया। मैंने उन चॉकलेट में से एक खाई और मैं बेहोश हो गई। इस तरह उन लोगों ने मेरा अपहरण कर मुझे कोठे पर बेच दिया था। जब मेरी आंख खुली तब मैं एक बंगले में थी। दरअसल यह एक कोठा था। वह ढेर सारी औरतें थी। उन्होंने मुझे खूब प्यार दिया, लेकिन जब भी मैं उन्हें घर जाने के लिए कहती, वे बोलती कि अब यही तुम्हारा घर है। धीरे धीरे मैं भी वह के माहौल में ढल गई। जब मैं अठारह साल की हुई, तब मैं बेहद जवान और खूबसूरत हो गई थी। मुझ पर भी अब बोली लगने लगी थी और मुझ पर सबसे बड़ी बोली लगती थी। एक दिन मेरे कोठे पर एक लड़का आया, उसका नाम रवि था। वो बहुत खूबसूरत था और पढ़ा लिखा भी लग रहा था। उसने मुझ पर बोली लगाई। मैं उसके साथ कमरे में चली गई। उसने कहा,
मैं एक बहुत बड़ी कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और मेरी सैलरी डेढ़ लाख रुपया है। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हें ये सब करने की जरूरत नहीं है। उसने मुझे कहा कि अगर तुम ये से निकलना चाहती हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ।
उसने मेरा सारा बयान फोन में रिकॉर्ड कर लिया और उसने उसे पुलिस को दे दिया। पुलिस ने वहां से मुझे छुड़वा दिया। तब रवि ने मुझसे शादी कर ली। मैंने उसे मेरे घर जाने को कहा। रवि मुझे मेरे घर ले गया, लेकिन वहां मुझे किसी ने नहीं अपनाया। मैंने अपने पिता से पूछा, इस सब में मेरी क्या गलती थी, लेकिन मेरे पिता ने मेरी एक न सुनी और मुझे मेरे घर से निकाल दिया। तब मैं वहां से रवि के साथ चली गई और दूसरे शहर में जाकर रहने लगे। अब हम दोनों बहुत खुश थे। तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना न भूले और हो सके तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।